गाइस, आज की इस वीडियो में आपको HP के 15s series के ब्रांड न्यू लैपटॉप के बारे में बताऊंगा, जिसका मॉडल नंबर है 15s-fr4000TU। और फ्रेंड्स, ये लैपटॉप हाल ही में इंडिया में लॉन्च हुआ है और ये मॉडल उन लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियल डील हो सकता है जो 53,000 तक की प्राइस रेंज में designing, video editing, programming and office work के लिए लैपटॉप लेना चाहते हैं। आप इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक पूरा देखना, क्योंकि इस वीडियो में आपको इस लैपटॉप की स्पेसिफिकेशंस एंड परफॉर्मेंस के बारे में पूरी जानकारी दूंगा। और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा कि क्या ये लैपटॉप आपके एवरीडे के यूज़ के लिए वैल्यू फॉर मनी डील होगा या नहीं। और चलिए अभी इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इस लैपटॉप के बारे में। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस लैपटॉप के प्रोसेसर के बारे में। इस लैपटॉप में इंटेल का 11 जनरेशन का Core i5 1155G7 processor देखने को मिल जाता है और एक इंटेल टाइगर लेक सीरीज का क्वाड कोर प्रोसेसर है जो 2.5 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक स्पीड से लेकर 4.5 गीगाहर्ट्ज़ की मैक्सिमम क्लॉक स्पीड के साथ आता है। और इस प्रोसेसर में 4 कोर्स, 8 थ्रेड्स और 8 MB की L3 cache memory देखने को मिलती है, जिससे आप इस लैपटॉप को फोटो एंड वीडियो एडिटिंग के जैसे टास्क के लिए कंसीडर कर सकते हैं और आप इसे वेब डेवलपमेंट के लिए यूज़ कर सकते हैं और आप इस लैपटॉप को accounting, marketing and other office work के लिए भी कंसीडर कर सकते हैं। और इतना ही नहीं गाइस, आप इस लैपटॉप को ऑनलाइन लर्निंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। यानी गाइस, आपको इंटेल के इस प्रोसेसर में काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी और आप इससे अपने डे टू डे के टास्क फास्ट एंड इजीली कर सकेंगे और वो भी बिना किसी लैग के। और चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इस लैपटॉप के ग्राफिक्स के बारे में। आपको HP के इस लैपटॉप में 4 GB का Intel Iris Xe graphic card देखने को मिल जाएगा, जिससे आप इसमें 720 पिक्सल्स पर GTA 5 के जैसी गेम्स इजीली खेल सकते हैं। पर गाइस बता दूं, ये कोई गेमिंग लैपटॉप नहीं है, इसलिए आप इसे हाई लेवल्स पर गेमिंग करने के लिए बिल्कुल भी बाय ना करें, क्योंकि इसमें डेडिकेटेड GPU का सपोर्ट नहीं दिया गया है। और स्टोरेज ऑप्शंस की बात करूं तो इस लैपटॉप में 512 GB की NVMe M.2 SSD storage drive दी गई है, जिससे इस लैपटॉप की रीड एंड राइट की स्पीड काफ़ी फास्ट रहेगी और आपको इसमें fast boot time, fast application loading time और बेटर सिस्टम रिस्पॉन्सिवनेस देखने को मिल जाएगी। और रैम में इसमें 8 GB की सिंगल DDR4 RAM का सपोर्ट रहने वाला है, जो यहाँ पर 3200 मेगाहर्ट्ज़ की क्लॉक फ्रिक्वेंसी के साथ आती है। और फ्रेंड्स, इसमें रैम के 2 स्लॉट्स दिए गए हैं, जिससे आप इस लैपटॉप में रैम को 16 GB तक मैक्सिमम अपग्रेड कर सकते हैं। और इसके ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताऊं तो इसमें preloaded Windows 11 home single language देखने को मिलती है और वो भी लाइफ टाइम फ्री वैलिडिटी के साथ। और इसी के साथ हमें इस लैपटॉप में pre install Microsoft Office Home and Student 2021 version and Amazon Alexa का सपोर्ट दिया गया है, जिससे लैपटॉप आपके ऑफिस या बिजनेस वर्क के लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और चलिए अब जानते हैं इस लैपटॉप के डिस्प्ले के बारे में। आपको इस लैपटॉप में 15.6 इंचेस का फुल HD IPS display देखने को मिल जाता है और इसके डिस्प्ले में टू साइडेड माइक्रो एजेस दिए गए हैं। कंपनी ने इस लैपटॉप में काफ़ी स्लिम बेजल्स प्रोवाइड किए हैं। और गाइस, इस लैपटॉप के डिस्प्ले में 250 निट्स की ब्राइटनेस और 45% तक का NTSC colour gamut का सपोर्ट रहने वाला है, जिससे आपको इसमें 1080 रेजोल्यूशन पर वेब सीरीज और मूवीज़ को देखने में काफ़ी मज़ा आएगा। और एंटी ग्लेयर कोटिंग के सपोर्ट के साथ आपको इसमें ग्लॉसी फिनिशिंग देखने को नहीं मिलेगी और आप बिना डिस्ट्रैक्ट हुए अपने वर्क पर काफ़ी अच्छे तरीके से फोकस कर सकेंगे। और लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी के बारे में बताऊं तो HP के इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और ये लैपटॉप पूरी तरीके से प्लास्टिक बिल्ड में आता है और हमें इसमें मेटेलिक फिनिशिंग मिलती है, जिससे आपको इस लैपटॉप में काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। और बता दूं, इस लैपटॉप के बैक पैनल में आगे और पीछे रबर ग्रिप्स दी गई हैं, जो लैपटॉप में एक अच्छा ग्रिप और कूलिंग बनाए रखेंगी। और इस लैपटॉप का वेट 1.69 kg है और यह लैपटॉप नेचुरल सिल्वर कलर में आता है। और इसकी वायरलेस कनेक्टिविटी के बारे में बताऊं तो इसमें वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5.0 वर्जन का सपोर्ट रहने वाला है, जिससे आपको इसमें काफ़ी बेहतरीन डाउनलोडिंग एंड अपलोडिंग की स्पीड देखने को मिल जाएगी और आप इसमें अपने सभी तरीके के वायरलेस डिवाइसेस कनेक्ट कर सकेंगे। और इसके वेबकैम में आपको HP का ट्रू विजन 720 पिक्सल्स वाला HD webcam का सपोर्ट दिया गया है और वो भी integrated dual rear digital microphones के साथ, जो आपके जूम पर वीडियो कॉलिंग्स एंड मीटिंग्स के लिए काफ़ी औसम रहेगा। पर इसके वेबकैम में प्राइवेसी शटर का ऑप्शन नहीं दिया गया है, जो कि थोड़ा सा निराश करता है। और स्पीकर्स की बात करूं तो आपको इस लैपटॉप में डुअल स्पीकर्स का सेटअप देखने को मिल जाएगा और इन स्पीकर्स की ऑडियो क्वालिटी काफ़ी डिसेंट रहने वाली है। और चलिए अब जानते हैं इस लैपटॉप के कीबोर्ड के बारे में। इस लैपटॉप में फुल साइज का बैकलिट कीबोर्ड देखने को मिलता है प्लस न्यूमेरिकल कीपैड। कीबोर्ड के इसके बीच की डिस्टेंस काफ़ी बढ़िया है, जिससे आपको इस लैपटॉप में टाइपिंग करने में किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं आएगी और आप इसमें काफ़ी कंफर्टेबली टाइपिंग कर सकेंगे। और बैकलिट कीबोर्ड के फीचर के साथ आप इसे low light and dark conditions में भी यूज़ कर सकते हैं। और बैटरी के बारे में बताऊं तो HP के इस लैपटॉप में 3 सेल्स वाली 41 वाट आवर्स की लिथियम आयन बैटरी दी गई है, इससे आपको इसमें 3 to 4 hours तक का एक डिसेंट बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। और इसके साथ हमें 65 वॉट का पावर अडेप्टर भी देखने को मिलता है, जो फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। और इस लैपटॉप के पोर्ट्स के बारे में बताऊं तो इस लैपटॉप में सभी तरीके के पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि लेफ्ट हैंड साइड में आपको 1 charging port and 2 USB type A ports देखने को मिल जाएंगे। राइट हैंड साइड में आपको 1 HDMI port, 1 USB type C port, 1 micro SD card का स्लॉट एंड 1 3.5 mm का ऑडियो जैक दिया गया है। और चलिए बात करते हैं कि इस लैपटॉप के बॉक्स को ओपन करने पर आपको क्या देखने को मिलेगा। इस लैपटॉप के बॉक्स में आपको लैपटॉप 65 what का AC power adapter और लैपटॉप के यूजर गाइड्स देखने को मिल जाएंगे। HP का लैपटॉप बिजनेस या ऑफिस वर्क हो, वीडियो एडिटिंग और प्रोग्रामिंग हो या आपके नॉर्मल गेमिंग के लिए काफ़ी बेहतरीन लैपटॉप है। और इस लैपटॉप में 55,000 तक के बजट के अंडर में काफ़ी अच्छी कॉन्फ़िगरेशन देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि हमें इसमें 15.6 इंचेस का फुल HD display देखने को मिलता है। इसमें इंटेल का लेटेस्ट CPU GPU दिया गया है और हमें इसमें 512 GB की NVMe M.2 SSD storage drive देखने को मिल जाती है।
और इसमें preloaded Windows 11 Home plus MS Office 2021 version का सपोर्ट देखने को मिलता है। और हमें इस लैपटॉप में बैकलाइट कीबोर्ड का फीचर भी देखने को मिल जाता है। और गाइस ये लैपटॉप फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है और आपको इस लैपटॉप में परफॉर्मेंस वाइज किसी तरह का कोई इशू देखने को नहीं मिलेगा। और इस लैपटॉप पर पूरे 1 ईयर की मैन्युफैक्चर वारंटी दी गई है। आप इसमें 7 to 9 hours तक बड़े प्यार से काम कर सकते हैं और आप इस लैपटॉप को लॉन्ग टर्म तक यूज़ कर सकते हैं। वाकई में HP का लैपटॉप एक वैल्यू फॉर मनी डील है। और चलिए बात करते हैं इस लैपटॉप की कीमत के बारे में। इस लैपटॉप की कीमत है 53,000 रुपीज़ और आप इस लैपटॉप को अमेज़न से परचेज कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इस लैपटॉप का बेस्ट बाय लिंक मिल जाएगा। और यदि आप इस लैपटॉप की पेमेंट क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू करते हो तो आपको 5 to 10% तक का डिस्काउंट मिल सकता है और आप इस लैपटॉप को EMI पर भी खरीद सकते हैं।